banka ढाका मोड़ मार्ग पर जोगडिया के समीप ऑटो और कार के बीच भीषण टक्कर में ऑटो के परकच्छे उड़ गए, जिसमें सवार एक छात्रा सहित पांच लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए। घायलों को गंभीर स्थिति में banka के सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां से तीन घायलों को बेहतर इलाज के लिए भागलपुर के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल रेफर कर दिया गया, जहां इलाज के दौरान तीन घायलों की मौत हो गई। मरने वालों में नम्रता यादव, आदिल रसीद, जबकि एक मृतक का शव लेकर उसके परिजन आनन फानन में निकल गए। वहीं अब दोनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। banka जिला के Dhoraiya प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत कुरमा हाट में रुई कारखाने सहित तीन दुकानें जलकर खाक हो गई। दुकान में रखी रुई और रुई धुनने वाली मशीन भी जलकर खाक हो गई। ग्रामीणों ने बताया कि दोपहर लगभग दो बजे अचानक रुई की दुकान में आग लग गई। आग लगने से लोगों ने किसी प्रकार आग पर काबू पाकर उसे बढ़ने से रोका। बाद में दमकल कर्मियों ने आग को पूरी तरह से बुझाया। आग लगने से कुरमा गांव निवासी मोहम्मद दाऊद तथा Dhoraiya गांव निवासी राजेंद्र पोद्दार की दुकानें भी जलकर खाक हो गई। आसपास के लोगों ने आग देखकर किसी तरह से बुझाया, इससे आसपास की दुकानें जलने से बच गई। घटना की सूचना पर आए दुकानदार मोहम्मद दाऊद ने बताया कि ठंडी के सीजन में रजाई, गद्दा व कंबल सहित लगभग पचास हजार का सामान तथा इतने ही मूल्य की मशीन व अन्य सामान था। मोहम्मद दाऊद ने बताया कि ठंडी के सीजन में आग से उनका काफी नुकसान हुआ है। सामान जलने से वो बेरोजगार हो गए। सरकार ने मदद ना की तो बच्चों का पेट पालना मुश्किल हो जाएगा। banka जिला के amarpur शहर के मोदी टोला के समीप ऑटो पर सवार एक महिला से बाइक पर सवार दो झपटमार गिरोह के सदस्यों ने रुपये से भरा थैला झपटने का प्रयास किया। महिला ने बहादुरी का परिचय देते हुए अपने रुपये को बचा लिया, लेकिन इसी क्रम में महिला ऑटो से गिरकर जख्मी हो गई। मामले को लेकर पीड़ित जख्मी सुल्तानपुर गांव के मीर जमाल की पत्नी बीबी हसीना ने बताया कि amarpur शहर की स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से आवश्यक कार्य के लिए एक लाख रुपए की निकासी की। सारे पैसे को एक थैले में रखकर ऑटो पर सवार होकर अपने गांव सुल्तानपुर जा रही थी। तभी पीछे से एक काली रंग की पल्सर पर सवार दो युवक आए और मेरे हाथ में रखे रुपये से भरा थैला छीनने का प्रयास किया। इस दौरान मैं अनियंत्रित होकर ऑटो के नीचे गिर गई। आस पड़ोस के ग्रामीण दौड़ कर आए, लेकिन तब तक झपटमार गिरोह भागलपुर की ओर भागने में सफल हो गए। मुख्य पथ पर बिखरे पैसों को ग्रामीणों ने मुझे बीन कर दे दिया। स्थानीय लोगों ने घटना की सूचना amarpur थाने में दी। वहीं शहर में इन दिनों झपटमार गिरोह की बढ़ रही सक्रियता से आम लोगों में खासी दहशत देखी जा रही है।
घर कहाँ हुआ?
सुल्तानपुर। कौन बैंक से पैसा लेके निकाले थे? स्टेट बैंक से।
कितना पैसा था? पैसा पैसा लेके भागने नहीं पाया?
पता नहीं देखा तो नहीं मेरा मुझे चोट लगा तो मेरे को हुआ हवा बाइक
कौन बाइक था?
पता नहीं हम देखा ना हम तो गिरिए गए इधर।
कै कै लड़का था वो लोग?
दो लड़का था।
amarpur विधानसभा क्षेत्र में सड़कों का जाल बिछेगा। सभी गांवों को मुख्य सड़क से जोड़ने का काम लगातार जारी है। साथ ही amarpur के चहुमुखी विकास के लिए भी प्रयास किया जा रहा है। उक्त बातें amarpur के विधायक सह ग्रामीण मंत्री जयंत राज ने amarpur के विभिन्न गांवों में भ्रमण के दौरान कही। उन्होंने कहा कि amarpur में सड़क के अलावा स्वास्थ्य व शिक्षा के क्षेत्र में भी विकास किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि क्षेत्र के डुमरिया गांव में अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के नए भवन के निर्माण तथा पशुधन सहायक केंद्र के जीर्णोद्धार के लिए संबंधित विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिया गया है। उन्होंने बताया कि रेफरल अस्पताल में भी नए भवन के निर्माण के अलावा ऑक्सीजन प्लांट लगाने का काम भी जल्द ही शुरू किया जाएगा। उन्होंने कुसमाहा गांव में ग्रामीणों की मांग पर गांव में ही हाई स्कूल के निर्माण का आश्वासन दिया। मंत्री का स्वागत नवनिर्वाचित जिला पार्षद पूजा कुमारी एवं मुखिया नरोत्तम तिवारी ने बुके देकर किया। मंत्री ने पंसल्ला, कुसमाहा, चिरैया, डुमरिया, जानकीपुर, भट्टीचक, amarpur शहर आदि जगहों पर घूम घूम कर लोगों की समस्याएं सुनी तथा उनके समाधान का आश्वासन दिया। उनके साथ बीडीओ राकेश कुमार, बीपीआरओ हिमांशु शेखर, युवा जदयू के जिला अध्यक्ष मनीष कुमार, शिव प्रसाद मंडल, प्रखंड अध्यक्ष बिमल सिंह, कुंदन कुमार, इंजीनियर नीरज कुमार, अरविंद यादव, मोहम्मद जफरुल खान, अनमोल सिंह, जीवन चौधरी, कपिल देव सिंह, अरुण सिंह, विजय सिंह, बमबम शाह, गणेश लाल दास समेत अनेक लोग उपस्थित थे।